तो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक बहुत ही हेल्दी और बहुत ज़्यादा टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप ब्रेकफास्ट में या फिर जब भी आपका कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो तो सिर्फ आप एक चम्मच तेल में इसे बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पे रखेंगे कढ़ाई। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। कढ़ाई जैसे ही हमारी गर्म हो जाएगी, इसमें हम लगभग एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। तेल आप जो भी खाते हो, आपके किचन में जो भी यूज़ होता हो, मस्टर्ड ऑयल हो या फिर वेजिटेबल ऑयल, आप यूज़ कर लीजिए। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे मस्टर्ड सीड यानी कि राई। राई जैसे ही तड़क जाएगी, इसमें हम कुछ सब्जियां ऐड करेंगे, जिसमें मैंने ली है यहाँ पे दो हरी मिर्ची को कट कर लिया है बारीकी से। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो मिर्ची की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। ग्रेट किया हुआ यहाँ पे मैंने थोड़े से लहसुन लिए हुए हैं, अदरक है और प्याज कटी हुई ली है एक छोटी मीडियम साइज़ की। थोड़े थोड़े से मैंने यहाँ पे कैप्सिकम लिए हैं रेड और ग्रीन वाले। थोड़ी सी मैंने गाजर कट करके ली है। सारी चीज़ों को मैंने बहुत ही बारीकी से कट किया है। यहाँ पे आप जो भी सब्जियाँ खाना पसंद करते हैं सारी सब्जियों को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और सारी सब्जियों को आप बिल्कुल बारीकी से कट कीजिएगा, तभी आपका जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। राई तड़कने के बाद मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची और ग्रेट किया हुआ जो लहसुन लिया था उसे डाल दिया था। लहसुन का कच्चापन जैसे ही निकल जाएगा, इसमें हम और सब्जियां ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम ऐड करेंगे ऑनियन यानी कि प्याज। अगर आपके भी घर में बच्चे सब्जियां खाना पसंद नहीं करते हैं, काफी सारी सब्जियां होती हैं जो बच्चों को पसंद नहीं होती हैं, तो आप उन्हें इस तरीके से सब्जियों को खिला सकते हैं। तो जितनी भी सब्जियां बच्चे खाना पसंद नहीं करते हैं, सारी सब्जियों को बारीकी से कट कर दीजिए और आप इस तरीके का नाश्ता बना के उन्हें दे सकते हैं। टिफिन में दीजिए या फिर ब्रेकफास्ट में दीजिए या फिर स्नैक्स में दीजिए, बहुत ही मजे से बच्चे खाएंगे। जो लोग अपना वेट लॉस कर रहे हैं या फिर अपने वेट को मेंटेन कर रहे हैं, वो भी इस नाश्ते को बहुत ही मजे से खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होता है। अगर आपने मॉर्निंग में खा लिया तो पूरे दिन आपको भूख बिल्कुल भी नहीं लगेगी। तो जब सारी सब्जियों को ऐड कर देंगे, उसके बाद इसे हमें चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे अच्छे से इसे पकाना है। तो दोस्तों, अगर आप कुछ हेल्दी खाने की सोच रहे हैं, हेल्दी ट्राई करना चाहते हैं, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपने एक बार इस रेसिपी को ट्राई कर लिया, इस नाश्ते को बना लिया, तो बार बार इसी नाश्ते को बनाना चाहेंगे, क्योंकि खाने में जितना टेस्टी लगता है उससे ज़्यादा कहीं ये हेल्दी होता है। तो इन सब्जियों को डालने के बाद आपको छोड़ना नहीं है, इस तरीके से चलाते रहना है। उसके बाद यहाँ पे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे नमक। तो यहाँ पे नमक बहुत ज़्यादा हम यूज़ नहीं करेंगे, थोड़ा ही डालेंगे, क्योंकि नमक का यूज़ हम आगे और भी करने वाले हैं। इसके लिए यहाँ पे नमक की जो क्वांटिटी है ना, थोड़ा कम ही रखिएगा। बस यहाँ पे हम सिर्फ नमक ऐड करेंगे, बाकी कोई मसाले या भी कोई भी चीज़ इसमें ऐड नहीं करेंगे। नमक डालने के बाद सब्जियों को अच्छे से हम एक बार चला लेंगे। उसके बाद इसे हमें मीडियम फ्लेम पे छोड़ देना है तीन से चार मिनट के लिए कवर करके, ताकि ये जो सब्जियां हैं ना, ये अच्छी तरीके से कुक हो जाएं। तो यहाँ पे आप सब्जियों में टमाटर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन टमाटर आपको इस टाइम पे नहीं डालना है। मैं आपको बताऊंगी आपको टमाटर का यूज़ कब करना है। तो चलिए देख लेते हैं अपनी सब्जियों को। तो देखिए यहाँ पे हो लगभग चार मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन को हटा लेंगे और एक बार चेक कर लेंगे। देखिए हमारी जो सब्जियाँ हैं ना, थोड़ा सा इसमें पानी रिलीज हुआ है, तो इसको हमें ड्राई कर लेना है।
तो गैस का फ्लेम यहाँ पे हम थोड़ा हाई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे वरना सब्ज़ी हमारे नीचे से लगने लगेंगी। थोड़ा सा हाई करने के बाद सब्जियों को चलाते हुए इस तरीके से हम इसे ड्राई कर लेंगे। तो देखिए लगभग यहाँ पे हमारी सब्ज़ियाँ जो है वो ड्राई हो चुकी हैं, पानी जो रिलीज हुआ था वो सूख चुका है। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और सब्जियों को रख देंगे हम ठंडा होने के लिए। तो आइए इसका नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं, जिसके लिए देखिए मैंने एक कटोरी चावल का आटा लिया है। ये आटा बहुत ज़्यादा मैंने पीसा नहीं है, दरदरा सा रखा हुआ है और ये मैंने घर पे बना के तैयार किया है। अगर आप इस नाश्ते को जल्दीबाजी में बना रहे हैं तो चावल को आप इस तरीके से पीस लीजिए। अगर आप प्लानिंग के साथ बना रहे हैं, जैसे आपको सुबह बनाना है और रात में आपने प्रिपरेशन किया है, तो आप जो चावल होता है ना, साबुत चावल जो हम बनाते हैं डेली घर में, वो चावल को आप भिगा दीजिए। भिगाने के बाद आप सुबह उसका नाश्ता बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे चावल का आटा डाला है मिक्सी के जार में, वैसे आप भीगे हुए चावल को डाल के पीस सकते हैं। उसके बाद सेम कटोरी से आधी कटोरी हम दही का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे दोनों चीज़ों के माप के लिए एक ही बर्तन का यूज़ करना है हमें। जैसे हमने एक कटोरी चावल के आटे का यूज़ किया है तो आधी कटोरी हमें दही का इस्तेमाल करना है। अब सेम दही की कटोरी वाले में हम पानी ले लेंगे, थोड़ा ही पानी इसमें डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमें इसका जो लिक्विड है ना, इसका जो हम पेस्ट बनाएँगे वो हमें बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा थिक चाहिए। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए। मैं आपको एक बार स्पून से दिखा देती हूँ कितनी होनी चाहिए। देख सकते हैं आप, इसकी जो थिकनेस है ना, इतनी ही होनी चाहिए। तो चलिए इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल लिया है जिसमें मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो दोस्तों अगर आपके भी घर में अचानक से मेहमान आ जाते हैं और आप सोच में पड़ जाते हैं कि मैं उन्हें क्या बना के दूं, ऐसा नाश्ता दूं जो उन्हें पसंद भी आए और जल्दी भी बन जाए और मैं उनके साथ टाइम भी स्पेंड कर पाऊं, तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं, जो कि आपको बाहर से कोई सामान लाने की जरूरत भी नहीं होगी। किचन में आपके जो भी सामान है उससे आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप उन्हें इस तरीके का नाश्ता बना के खिलाएंगे तो बहुत ही तारीफ करेंगे आपकी, क्योंकि ये नाश्ता खाने में तो टेस्टी होता ही होता है, साथ ही साथ हेल्दी बहुत ज़्यादा होता है। इसके लिए इस नाश्ते को आप जिसे भी खिलाएंगे वो ही आपकी तारीफ करेगा। तो अब इस पेस्ट में हमने जो फ्राई करके सब्जियां रखी थी उसे डाल देंगे और थोड़ा सा यहाँ पे हम हींग डाल देंगे। डाइजेशन के लिए हींग बहुत ही अच्छी होती है, तो हींग का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा इसमें। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा टेस्ट के लिए चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डाल दीजिएगा, नहीं तो आप इसे हटा सकते हैं। तो थोड़ा सा कटा हुआ यहाँ पे हरा धनिया का पत्ता डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा ऐड करेंगे नमक। तो इसके लिए मैंने आपको सब्जियों में नमक थोड़ा कम डालने के लिए बोला था क्योंकि नमक का इस्तेमाल यहाँ पे हमने फिर से किया है। अब यहाँ पे हम अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और हाँ, मैं आपको बता दूं, अगर आप टमाटर का यूज़ करते हैं तो टमाटर को इस टाइम पे डालिए। तो इस नाश्ते को थोड़ा सा फ्लफी बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मीठा खाने वाला सोडा एक चुटकी। अगर सोडा ना हो तो यहाँ पे आप इनो का यूज़ कर लीजिए, इनो भी एक चम्मच डालिएगा। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए। तो देखिए ये हमारा मिश्रण ना नाश्ता बनाने के लिए रेडी हो चुका है। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। उससे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देख सकते हैं बैटर का जो कंसिस्टेंसी है ना किस तरीके का है, ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं है और ना बहुत ज़्यादा थिक है। तो बस इसी तरीके का हमें बैटर रखना है। तो दोस्तों गैस पे रखा हुआ जो चमचा आप देख रहे हैं, जो आप यहाँ पे कलछी देख रहे हैं, दाल फ्राई वाली है। जी हाँ, आज हम इसी में बनाएंगे नाश्ता और बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनके हमारा तैयार होगा।
तो कलछी को मैंने पहले से ही रख दिया था, गर्म हो चुकी है, इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल दूँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं चिली फ्लेक्स डालूँगी थोड़ा और थोड़ा सा यहाँ पे सफ़ेद तिल का यूज़ करेंगे, जिससे हमारा जो नाश्ता है देखने में लुक बहुत ही अच्छा आएगा। तो इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद जैसे ही थोड़ा सा पक जाए, इसे चारों तरफ़ कलछी में चला दीजिए ताकि चारों तरफ़ ये लग जाए। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे हमने जो बैटर तैयार करके रखा हुआ था उसे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक कलछी का इस्तेमाल किया है बैटर। आप बहुत ज़्यादा यूज़ मत कीजिए, वरना ऊपर तक भर जाएगा तो नाश्ता अच्छे से नहीं बन पाएगा आपका। तो यहाँ पे ये चीज़ का आप ध्यान ज़रूर दीजिएगा, कलछी के ऊपर तक बैटर को नहीं भरना है, हमें उसके नीचे ही रखना है, क्योंकि ये बैटर अभी जो हमारा नाश्ता है ना थोड़ा फूलेगा, इसके लिए हमें थोड़ा स्पेस ज़रूर रखना है। और ये जो कलछी में हम इस नाश्ते को बना रहे हैं ना, इससे हमारा नाश्ते का जो शेप है बहुत ही अच्छा आता है। तो बैटर को डालने के बाद इसे हम कवर कर देंगे, किसी भी ढक्कन से आप इसे कवर कर दीजिए और उसके बाद इसे पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे ऐसे ही लो फ्लेम पे, ताकि जो हमारा नाश्ता है ना वो अंदर से भी अच्छी तरीके से पक जाए। तो देखिए यहाँ पे लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। चलिए ढक्कन को हटा लेते हैं और चेक कर लेते हैं और पलटने लायक हो गया होगा तो हम इसे पलट भी देंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा नाश्ता जो है अंदर से पक चुका है। इसे हम पलट के भी दूसरी तरफ़ सेक लेते हैं। तो इसे पलटने के लिए आप यहाँ पे स्पून का इस्तेमाल कीजिए, चम्मच का, इससे बहुत ही आसानी से नाश्ता हमारा पलट जाता है। तो देख सकते हैं नाश्ते का जो कलर है बहुत ही बढ़िया आया है और ये नाश्ता ना ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनता है, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनता है। ये नाश्ता खाने में टेस्टी बहुत ज़्यादा लगता है। अगर आपने एक बार इस नाश्ते को बना के आपके बच्चों और बड़ों को खिला दिया ना तो बार बार आपके घर में यही डिमांड होगी इस नाश्ते के लिए। खाने में तो है टेस्टी होता ही है और साथ ही साथ हेल्दी बहुत ज़्यादा होता है। तो देख सकते हैं नाश्ते को मैं आपको पास से दिखा रही हूँ कितना अच्छा कलर आया है। अब इसे निकाल लेते हैं। अब इसी तरीके से हम अपने दूसरे नाश्ते को भी बना के कर लेंगे तैयार। इस नाश्ते को आप लंच में भी आपके बना सकते हैं। अगर आपको सब्जी रोटी दाल राइस खाने का मन नहीं है, कुछ अलग खाने का मन कर रहा है तो आप इस नाश्ते को झटपट बना सकते हैं। खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता ही है, जो कि मैं बार बार आपको बोल रही हूँ। ये मेरे बोलने पे नहीं है, आप इस नाश्ते को एक बार ट्राई करेंगे तो आपको पता चलेगा इसका टेस्ट। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा आपके घर में और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इसे बनाने के बाद और खाने के बाद कि आपको इस नाश्ते का टेस्ट कैसा लगा। तो देखिए हमारा दूसरा नाश्ता भी बनके हो गया है तैयार। कलर तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आया है। तो बस इसी तरीके से सारे नाश्ते को हम बना लेंगे। और देखिए अगर आप पहली बार बना रहे हैं इस नाश्ते को तो भी आप परफेक्ट बना लेंगे। जो माप मैंने आपको बताया है सिर्फ वही माप को आपको फॉलो करना है। तो देखिए मैंने जो बैटर बनाया था उस बैटर में पूरे पांच नाश्ते मैंने बनाए हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने ग्रीन चटनी और रेड चटनी के साथ इसे सर्व किया है। खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है, किसी भी चटनी के साथ आप खाइए। चलिए मैं आपको एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट इस नाश्ते को एक बार जरूर आप ट्राई कीजिएगा। बनाने के बाद, खाने के बाद अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसे आपके फैमिली दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, आप मेरी रेसिपी को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो उम्मीद है दोस्तों आज की जो नाश्ते की रेसिपी है बिल्कुल अलग है, ये ये ज़रूर आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।